नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज हम बात करने वाले हैं Filaria के बारे में। लिम्फेटिक Filariasis भी इसको बोलते हैं, इसके साथ साथ Elephantiasis के नाम से इसको जाना जाता है, मतलब हाथी पाँव। तो इसमें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और हिंदी में है ये टॉपिक, और इसमें हम एमसीक्यूज़ देखेंगे कि जो कंपटीशन एग्जाम में इन टॉपिक से किस तरीके से एमसीक्यूज़ बनते हैं, ताकि आपको उसमें बेनिफिट हो सके। इसलिए हम आपको इसमें बताएंगे कि सवाल कैसे और कहाँ से बनाए जाते हैं। तो चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरीके से video आपको मिलती रहे, और video को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। अब हम बात करेंगे इसमें Filaria के बारे में। तो सबसे पहली चीज़ तो इसके इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपको जो Filaria है यह बीमारी मनुष्य में एक नेमेटोड के द्वारा फैलता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आपका यही बनता है कि Filaria किसके द्वारा फैलता है, तो वो उसमें आप बता देंगे कि ये नेमेटोड के द्वारा फैलता है, ठीक है। और उसका नाम जो है आप वाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी, ठीक है, नाम क्या है, वाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी। तो इसके द्वारा ये डिसीज फैलता है। तो ये इंपॉर्टेंट आपका हो गया सबसे पहला चीज़, ठीक, जो कि मनुष्य में क्यूलेक्स प्रजाति के संक्रमित मादा मच्छर द्वारा काटे जाने पर होता है। और थर्ड क्वेश्चन आपका बन सकता है, कौन से प्रजाति का मॉस्किटो जो है काटने से आपको Filaria होता है, तो ये आपका क्यूलेक्स आ जाएगा। समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। Filaria के बारे में हमने तीन पॉइंट कवर कर लिए। सबसे पहला चीज़ नेमेटोड क्रेमी है, ठीक है, उसका नाम क्या है आपने, वाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, किसके द्वारा काटने से फैलता है, तो वो आपका क्यूलेक्स प्रजाति के संक्रमित मादा मच्छर द्वारा जो है काटे जाने से ये फैलता है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें कवर हो जाते हैं आपके। तो ये आपको बहुत अहम और इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखने हैं। अब मनुष्य में इसमें जो है दो होस्ट होते हैं और मनुष्य इसमें डेफिनेटिव होस्ट की तरह काम करता है और मच्छर में ये इंटरमीडिएट होस्ट होता है, ठीक है। तो ये मच्छर इंटर, इंटरमीडिएट होस्ट होता है इसमें, और डेफिनेटिव होस्ट आपका इंसान होता है या मनुष्य होता है। तो ये भी अधिकतर तो पूछे नहीं जाते हैं, लेकिन आप ये याद ज़रूर रखें, कभी कभार पूछे भी जाते हैं, बहुत आसान होता है, लेकिन उस समय हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि डेफिनेटिव होस्ट कौन सा होगा, इंटरमीडिएट होस्ट कौन सा होगा। अगर आपसे सवाल पूछ लिया जाए कि Filaria में इंटरमीडिएट होस्ट कौन सा हो, क्या होता है, मच्छर होता है, मनुष्य होता है, और कुछ भी ऑप्शन आ जाता है, तो इस तरीके से इसको भी आप याद कर सकते हैं आसानी से। और इसमें दुनिया भर में एक तिहाई Filaria के मामले भारत में पाए जाते हैं। वर्ष 2004 के उपरांत भी एमडीए प्रोग्राम चलाया गया था और अभी इसमें एलिमिनेशन में सफल हो जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है अभी तक, ठीक है। तो टोटली अभी ख़त्म नहीं हुआ है। तो बहुत बड़े-बड़े जो डिसीज़ हैं जैसे कि मलेरिया हो गया, और इसके साथ-साथ आपके TB का प्रोग्राम भी चलता है। तो ये सब प्रोग्राम ऐसे हैं जिनमें आपको टारगेट रहता है कि इसको इंडिया से जल्द से जल्द ख़त्म करना है और इससे मुक्त करना है। अभी जैसे कि TB पर फोकस किया जा रहा है, मलेरिया पे, तो ऐसे बहुत सारे डिसीज़ हैं जिनको अभी ध्यान दिया जा रहा है, ठीक है। तो वो बात की टॉपिक है, अभी हम इसको कवर कर लेते हैं। और उसके बाद जो है अगला हमारा आ जाता है जीवन चक्र, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है किसी भी चीज़ के लिए कि जीवन चक्र किस तरीके से इनका चलता है। तो हम जो भी पैरासाइट पढ़ते हैं तो उसमें ये देखा जाता है कि उसका जीवन चक्र किस तरीके से चलता है, तो वो अहम हो जाता है, इम्पोर्टेंट हो जाता है। और ये चीज़ आप थ्योरिकल जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ पर इसको लिखना भी आपको होता है विथ डायग्राम। हम इसमें डायग्राम ज़्यादा है नहीं समझाने के लिए, तो अभी हम डायरेक्ट इसको समझते हैं कि ये लाइफ साइकिल इसका चलता कैसे है। शॉर्ट में अगर हम बात करें तो जो भी वयस्क कृमि होता है या अडल्ट जो वॉर्म होता है, ठीक है, तो जो भी अडल्ट वॉर्म होता है वो मनुष्य के लिम्फेटिक सिस्टम में, ठीक है, रहता है। कहाँ पर रहता है? लिम्फेटिक सिस्टम में। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ आप याद रखिएगा, लिम्फेटिक सिस्टम में वो होता है। और मादा जो होता है बड़ी होता है और उसके बाद जो है नर जो होता है वो लगभग चार सेंटीमीटर का होता है। तो इस तरीके से मादा इसमें बड़ी है और नर जो है छोटा है। तो मादा लगभग पचास हज़ार माइक्रोफाइलेरिया, ठीक है, जिसको एम एफ शॉर्ट में हम बोलेंगे, तो माइक्रोफाइलेरिया जो है प्रतिदिन जन्म देती है, जो लिम्फ से होते हुए रक्त परिवहन तंत्र में पहुंच जाता है। जब कोई वाहक मादा मच्छर, जो क्यूलेक्स है जिसका नाम, यदि ऐसे व्यक्ति को काटता है जिसके अंदर क्या है, एम एफ है, समझ में आ गया। अब जो ऑलरेडी ऐसा इंसान है जिसमें एम एफ प्रेजेंट है, अब वो मादा मच्छर आए और उसको काटा। अब जैसे ही उसको काटे तब एम एफ जो है किसके अंदर चला जाएगा, मच्छर के अंदर आमाशय में रक्त के साथ पहुंच जाएगा। और एक से दो घंटे में वो एम एफ जो है शीश से बाहर आ जाता है और आमाशय की दीवार को पार करते हुए कहाँ पहुंच जाएगा, थोरेसिक मसल्स में चला जाता है। अब ये पूरा साइकिल किसके अंदर, मॉस्किटो के अंदर चल रहा है। समझ आ रहा है आपको? सबसे पहला चीज़ हमने देखा, आराम से समझेंगे, समझ में आ जाएगा। जिस व्यक्ति के अंदर एम एफ प्रेजेंट है ऑलरेडी और उसको आकर के एक ऐसा मच्छर काटा जो स्वस्थ है, उसके अंदर कोई इन्फेक्शन नहीं है या कोई पैरासाइट नहीं है, ये ठीक है, या वाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी उसके अंदर प्रेजेंट नहीं है। अब वो उसने काटा तो ये एम एफ जो है मॉस्किटो के अंदर पहुंच गया। अब आगे की कहानी क्या होगी इसमें, इस प्रकार अपनी तृतीय स्टेज में ये काफ़ी सक्रिय होते हैं, वह मच्छर के प्रोबोसिस में पहुंच जाते हैं तथा संक्रमण करने में क्या हो जाते हैं, सक्षम हो जाते हैं। अब ऐसा मच्छर, अब देखो ये संक्रमित होने में क्या हो गया, सक्षम हो गया, जो मादा मच्छर उस व्यक्ति को काटा था जो इन्फेक्टेड था। अब ये मच्छर बहुत डेंजर हो गया है एक स्वस्थ व्यक्ति के लिए, समझ आ रहा है आपको। तो अब ये मच्छर अगर किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटता है तो सक्रिय लार्वा जो है मनुष्य में मच्छर के काटने से पहुंच जाएगा। अब ये लार्वा मनुष्य के अंदर पहुंच जाएगा, ठीक है। वह लसीका तंत्र में विकसित होगा। कौन से तंत्र में? लसीका तंत्र में, जो लिम्फेटिक सिस्टम हमने बात किया था। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, इसमें विकसित होगा और वयस्क कृमि बनाएगा। समझ आ गया, वयस्क कृमि बनाएगा जिसको अडल्ट वॉर्म कहते हैं हम। अडल्ट वॉर्म बनने के बाद मनुष्य के अंदर तो ये बहुत दिनों तक प्रेजेंट होगा, लेकिन जो मच्छर के अंदर का चक्र है ये 10 से 14 दिन का होता है। जबकि वयस्क कृमि जो अडल्ट वॉर्म होगा मनुष्य में काफ़ी वर्षों तक, 15 सालों तक भी जीवित रह सकता है, परंतु जो सक्रिय लार्वा से वयस्क कृमि बनने में या एमएफ उत्पन्न होने में 8 से 16 माह का समय लग सकता है। तो उसको आप इंक्यूबेशन पीरियड के लिए अगर बात करेंगे तो इंक्यूबेशन पीरियड मनुष्य में जो है वो एक साल का इसमें कहा जाता है। ठीक है, तो इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है हमने पहले भी बता चुके हैं इसमें। तो इस तरीके से कुछ इसका जीवन चक्र है, बहुत ही आसान और साधारण भाषा में मैंने आपको समझा चुके हैं, और विथ डायग्राम भी आप बना सकते हैं सिंपल तरीके से, ताकि आपको क्लियर वो समझ में आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगला चीज़ हम इसमें देखेंगे लक्षण या लिम्फेटिक Filariasis के आपको इसमें Filaria के लक्षण क्या-क्या चीज़ें दिखाई देगा। तो सबसे चीज़ इंपॉर्टेंट जो है लिम्फेटिक Filariasis में निम्नलिखित लक्षण देखे जा सकते हैं। पहला हमने यहाँ पर लिखा है एसिम्टोमेटिक माइक्रोफाइलेरिया, तो इसमें कोई लक्षण और कोई एमएफ आपको दिखाई नहीं देगा। उसके बाद एसिम्टोमेटिक माइक्रोफाइलेरिया में जो सेकेंड है उसमें कोई लक्षण नहीं दिखाई देगा, लेकिन जांच में आपको एमएफ जो है प्रेजेंट मिलेंगे। ठीक है, माइक्रोफाइलेरिया इसमें प्रेजेंट आपको दिखाई देगा। स्टेज ऑफ एक्यूट मैनिफेस्टेशन, तो कुछ माहों या वर्षों में जो है बार बार एपिडेमो ऑर्काइटिस मेल या लिम्फ एडिनाइटिस, ठीक है, तो ये जो है इनका होना, जिसको हिंदी में बोलते हैं हाथ या पैर या अंडकोश में जो है सूजन होना, ठीक है, जिससे प्रभावित अंगों में क्या हो जाएगा, सूजन या बुखार आदि होना। तो ये बुखार तो आ, ये प्राइमरी सिम्टम्स होता है किसी भी इन्फेक्शन का। ठीक है, तो जो भी इन्फेक्शन अगर होगा तो बुखार तो उसमें आना ही आना है, लेकिन जैसे हमने हाथी पाँव बोला है इसमें, तो इसके लिए जो है जैसा कि ये टर्म इसमें इस्तेमाल किया गया है, तो ये आपको सूजन प्रभावित अंगों में दिखाई आपको देगा। समझ आ रहा है? तो इसमें टाइम लगेगा, तुरंत तो ऐसा होता नहीं है, जैसे जैसे ग्रोथ होगा उस तरीके से फिर ये आपको सिम्टम्स इसमें दिखाई देंगे, लेकिन प्राइमरी सिम्टम्स जो भी है बुखार वगैरह आना वो तो आएगा ही। ठीक, अब stage of chronic obstruction lesions, तो प्रायः 10 से 15 वर्षों बाद, ठीक है, तो इसमें हाइड्रोसिल Elephantiasis या फिर हाथी पाँव जो हम बात कर रहे हैं इसमें इम्पोर्टेंट चीज़, ठीक है, और काइलयूरिया जो सफ़ेद पेशाब का होना आदि का होना जो है आपको दिखाई देगा। तो ये लक्षण बहुत गंभीर परिस्थिति जब होगा आगे जा कर के तब ये लक्षण आपको दिखाई देंगे। उसके बाद ओकल्ट Filariasis, तो आमतौर पर पाए जाने वाले लक्षण भी नहीं होते और एमएफ भी नहीं पाया जाता है, परंतु ऐसा माना जाता है कि फाइलेरियल एंटीजन से हाइपर सेंसिटिविटी होती है, जैसे कि ट्रॉपिकल पल्मोनरी ठीक है, इस्नोफिलिया तो ये है। और उसके साथ साथ अब ये लक्षण जो आपको इसमें दिखाई देंगे, इस लक्षण के साथ साथ जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जैसे कि हम इसमें हाथी पाँव वाली बात कर रहे हैं, तो अगर इस कंडीशन में पहुंच जाते हैं तब आगे क्या होगा, इसमें हम आगे बात करने वाले हैं। तो डायग्नोसिस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एक लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए होता है कि अब हम डायग्नोसिस कैसे करेंगे। तो ये इसमें से सवाल पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, आप इस पॉइंट को ज़रूर समझिएगा, ठीक है। आमतौर पर इसके लिए जो रक्त पट्टी का या स्लाइड जो बनाए जाते हैं उसको बनाने हेतु रक्त का सैंपल आप लेंगे, ब्लड सैंपल रात्रि 10 से 2 के बीच में आपको सैंपल इसका लेना है। तो जब सर्वे होता है तो रात में इस चीज़ का सर्वे किया जाता है घर घर जा कर के कि भाई सैंपल अगर किसी एरिया में ये चीज़ अगर देखा गया है, हाथी पाँव का डिसीज अगर देखा गया है, तो सर्वे करते समय रात को ही इसका सैंपल लिया जाता है। तो एमएफ मिलने की संभावना इसमें ज़्यादा हो जाती है क्योंकि वो रात को ही एक्टिव आपको ब्लड स्ट्रीम में आपको देखने को मिलेगा। समझ आ रहा है? तो किसी भी हाल में अगर रक्त सैंपल आपको लेना है, अगर सही टेस्ट आपको लगाना है और माइक्रोफाइलेरिया आपको देखना है, ठीक है, तो आपको किसी भी हालत में साढ़े आठ बजे रात्रि के पहले आपको सैंपल नहीं लेना है, तभी आपको मिलेगा रात्रि के समय, और ज़्यादा बेटर होगा जैसे इसमें टाइम ऊपर दिया है 10 से 2 बजे के बीच में निकालना चाहिए, तो उस समय आपको ये मिल जाएगा अगर प्रेजेंट है तो, ठीक है, नहीं तो फॉल्स नेगेटिव आने के चांसेस उसमें बने रहते हैं। और सीरोलॉजिकल टेस्ट की अगर हम बात करेंगे तो ये इसमें एमसीक्यूज को सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं कि डायग्नोसिस जो Filaria के लिए है, वाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी के लिए डायग्नोसिस के लिए रक्त का सैंपल हम आ, रात किस समय लेते हैं, तो उसमें ऑप्शन अलग अलग रहेंगे, तो आपको ध्यान रखना है, ये रात्रि का समय आपको याद रखना है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपके लिए हो जाता है, ठीक है। और जनरल नॉलेज है, आपको ये तो याद होना ही चाहिए। नियंत्रण की अगर हम बात करें तो औषधि इसमें वाहक नियंत्रण बहुत सारे, ठीक है, एंटी लार्वल मेजर्स, उसके बाद anti adult measures, personal prophylaxis, ये तीनों ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। उसके अलावा इसमें लिम्फेडिमा हो जाएगा अगर तो क्रॉनिक Filaria ग्रस्त रोगियों में अंगों में जो सूजन आ जाता है जिसका कोई उपचार नहीं है स्थायी, और उसके अलावा इसको केवल प्रभावित अंगों को ढंग से देखभाल करनी होती है ताकि वे काम लायक बने रहें, और यदि हाइड्रोसिल हो गया तो उसका ऑपरेशन द्वारा भी स्थायी उपचार संभव होता है। तो ये ट्रीटमेंट वाला पार्ट हमारा नहीं है, तो इसके लिए आपको डॉक्टर से ही सलाह लेनी होती है। तो ट्रीटमेंट वाला पार्ट उनका है, जो भी उसमें उचित लगता है उस तरीके से इसका ट्रीटमेंट किया जाता है, तो हम इसमें डिस्कशन ज़्यादा नहीं करेंगे। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा डायग्नोसिस वाला पार्ट था, तो ये डायग्नोसिस वाला पार्ट आपको ब्लड स्लाइड आपको बनानी है रात के समय सैंपल लेकर के, और उसके बाद उसको स्टेनिंग करके आप माइक्रोस्कोपी कर सकते हैं, तो आपको इसमें एमएफ दिखाई देंगे। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था, इसमें आपको आई होप समझ में आ गया होगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो मैंने आपको कवर करके दे दिया है और एमसीक्यूज़ के बेस पे जो चीज़ सवाल इसमें से बन सकते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। तो वीडियो आप ज़रूर एक बार और देख करके समझ सकते हैं, नोट्स भी आप बना सकते हैं, बहुत आसान है। और इसके अलावा आप वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों में, उनको भी आप बता सकते हैं। और जो तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन एग्ज़ाम की, वो इसी तरीके से आप टॉपिक वाइज तैयारी कीजिए, जो भी आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग, और ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। Thank you so much.